जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज बिहार पुलिस का सेट नंबर एक होगा और ये जितना भी हम सेट कराएंगे ये बिहार पुलिस के previous year question paper होंगे, ठीक है। बिहार पुलिस या अदर पुलिस सिपाही भर्ती के previous year question paper होंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। <clears throat> मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है, बिहार दिवस कब मनाया जाता है? तो बिहार दिवस जैसा कि हम लोग जानते हैं, बिहार दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 22 मार्च को। 2 फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? विश्व आर्द्र भूमि दिवस। 24 मार्च को टीबी दिवस मनाया जाता है। 31 मई को तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? तंबाकू निषेध दिवस 31 मई को। इसमें एक ऑप्शन हम और ऐड करना चाहते हैं, 22 अप्रैल। 22 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? विश्व पृथ्वी दिवस। क्या मनाया जाता है? विश्व पृथ्वी दिवस। क्या मनाया जाता है? विश्व पृथ्वी दिवस। क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़ते हैं। मेरा 2 नंबर क्वेश्चन है, मौर्य साम्राज्य का सबसे अंतिम राजा कौन था? मौर्य साम्राज्य का सबसे अंतिम राजा कौन था? तो मौर्य साम्राज्य का सबसे अंतिम राजा बृहद्रथ थे। कौन थे? बृहद्रथ थे। और इस वंश का अगर सबसे पहला राजा या संस्थापक का बात करें तो चंद्रगुप्त मौर्य थे। इस वंश यानी मौर्य वंश की स्थापना 322 ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा किया गया। अगर चंद्रगुप्त मौर्य के बाद अगर हम दूसरा राजा का बात करें मौर्य वंश के, तो बिंदुसार थे, और उसके बाद अशोक हुए, उसके बाद कुणाल हुए, ठीक है। उसके बाद ये धीरे धीरे ये वंश जो था मतलब उतना विकास के कगार पे नहीं था, धीरे धीरे इसका पतन होने लगा। और इसके जो लास्ट जो शासक थे, मतलब सब शासक धीरे धीरे अयोग्य होने लगे। इस तरह अगर हम देखें तो सबसे लास्ट वाले जो शासक थे बृहद्रथ, ठीक है, यानी मौर्य वंश के सबसे अंतिम राजा बृहद्रथ थे। इनकी हत्या पुष्यमित्र शुंग ने कर शुंग वंश की स्थापना कर दी, ठीक है। ये पुष्यमित्र शुंग बृहद्रथ के सेनापति थे, ठीक है। अच्छा, मौर्य वंश से पहले कौन सा राजा था? तो नंद वंश था। नंद वंश के संस्थापक कौन थे? महापद्म नंद। और उस वंश के अंतिम राजा कौन थे? घनानंद। कौन थे? घनानंद, जो हम लोग मूवी में भी देखे हैं लोग, ठीक है। चलिए 3 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पीतल निम्नलिखित की एक मिश्र धातु है, यानी पीतल जैसा कि हम जानते हैं मिश्र धातु है, पदार्थ धातु अधातु मिश्र धातु। धातु क्या होता है? जिसमें धात्विक गुण हो, जैसे कि सोना हो गया, चांदी हो गया, जिसको अगर हम पीटे तो उसमें से आवाज़ आए, जिसमें इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन खोने की क्षमता होता है, वो सब क्या होते हैं? धातु होते हैं। और धातु जिनको इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता होती है, लेने की क्षमता होती है, ये ऋण आयन बनाते हैं, ठीक है। अच्छा, मिश्र धातु जिनमें धातु और अधातु दोनों का गुण हो। तो मेरा जो क्वेश्चन है तीन नंबर, पीतल निम्नलिखित की एक मिश्र धातु है। पीतल निम्नलिखित की एक मिश्र धातु है, ठीक है। तो पीतल का हम इसका याद करने का तरीका बताएंगे। पीतल एक पिताजी, क्या? पिता जी, पिताजी किसे याद कर रहे हैं? पिताजी, मतलब पी से पीतल, ता से तांबा, जी से जिंक। तो इसका तांबा को, तांबा और जिंक को ही हम लोग क्या बोलते हैं लोग? कॉपर बोलते हैं लोग। सॉरी, तांबा को ही हम क्या बोलते हैं? जैसे कि तांबा को ही हम लोग कॉपर बोलते हैं और जिंक, ठीक है। तो कॉपर और जिंक ऑप्शन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कॉपर और जिंक ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? हम पहले जिंक को कॉपर जो गलत था, तांबा को ही हम लोग कॉपर बोलते हैं। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? पिताजी से याद हो गया। चलिए अगर ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन देखते हैं। कॉपर और टीन, यानी तांबा और टीन के मिश्र धातु। तांबा, ये क्या किया जा रहा है भाई? तांबा, तांबा यानी तांबा और टीन के मिश्र धातु को क्या बोलते हैं लोग? कांसा बोलते हैं लोग। क्या बोलते हैं लोग? कांसा, ठीक है। अच्छा, कॉपर और जिंक बता दिए, पीतल हो गया। कॉपर और निकेल, कॉपर और निकेल, तो कॉपर को ही हम लोग क्या बोलते हैं? तांबा हो गया और निकेल हो गया, और इसमें अगर जिंक भी मिला देते हैं तो ये हो जाएगा, जिंक भी मिला देते हैं तो जर्मन सिल्वर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जर्मन सिल्वर, ठीक है। चलिए, एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम के मैग्नेलियम बोलते हैं लोग। क्या बोलते हैं लोग? मैग्नीलियम बोलते हैं लोग। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका तो आंसर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मेरा क्वेश्चन है, चार हजार रुपया पर दस परसेंट की दर से दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करें। चार हजार रुपया है, ठीक है। एक साल का हम सिंपल इंटरेस्ट निकालेंगे तो एक गुने दस परसेंट के रेट दस बटे सौ, ए जीरो से ए जीरो कट जाएगा, यानी चार सौ हो जाएगा, ठीक है। एक साल का सिंपल इंटरेस्ट कितना हो गया? चार साल। दूसरा साल दो साल है तो दूसरा साल का भी सिंपल इंटरेस्ट सेम रहेगा, चार सौ होगा। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अच्छा, ये जो, जो फर्स्ट ईयर है तो इसका सेकेंड ईयर में आएगा तो इस पर भी ब्याज लगेगा, चक्रवृद्धि ब्याज लगेगा। तो 400 का अगर हम 10% निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, 40 आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 40। तो यहाँ पे 40 टोटल ऐड करेंगे कितना, चार चार आठ सौ, आठ सौ चालीस, कितना हो जाएगा, 840, यानी ए ऑप्शन हो गया। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, समझ रहे हैं ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा ठोस है? 5 नंबर जो मेरा क्वेश्चन है इनमें से बताना है कि हमको ठोस कौन सा है। तो इसमें अगर हम ठोस का बात करें, अगर हम इसमें ठोस का बात करें तो क्या हो जाएगा, ग्रेफाइट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ग्रेफाइट। चलिए, और ग्रेफाइट का यूज हम लोग का पेंसिल में बनाने के लिए करते हैं लोग, ठीक है। अच्छा, अगर इस ऑप्शन का हम बात करें पारा, तो पारा जानते हैं, पारा एक ऐसा धातु है जो द्रव अवस्था में रहता है, ठीक है। ब्रोमीन का बात करें तो ब्रोमीन एक ऐसा धातु है जो द्रव अवस्था में रहता है, समझ में आ रहा है ना। अच्छा, आयोडीन का बात करें तो आयोडीन एक ऐसा अधातु है, आयोडीन एक ऐसा अधातु है जिसमें धात्विक चमक होती है। क्या होती है, धात्विक चमक होती है। तो ये सब हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। 6 नंबर क्वेश्चन है मेरा, 1946 में, 1946 में उद्देश्य संबंधी प्रस्ताव किसने की? 1946 में उद्देश्य संबंधी प्रस्ताव किसने दिया था? ठीक है, चलिए, तो 1946 में उद्देश्य संबंधी प्रस्ताव जो थे जवाहरलाल नेहरू के द्वारा दिया जाता है। अगर हम इसका बात करें तो, तो संविधान सभा से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो संविधान सभा का गठन जुलाई 1946 में होता है, कैबिनेट मिशन के संस्तुति पे, ठीक है। अच्छा, इसका पहला बैठक जो होता है संविधान सभा का 9 दिसंबर 1946 को दिल्ली के पुस्तकालय भवन में, जिसमें वहाँ के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति, अ, सच्चिदानंद सिन्हा जी को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुन लिया जाता है, ठीक है। इसका, इसका दूसरा बैठक दो दिन बाद, एक दिन बाद होता है, यानी 11 दिसंबर को होता है। 11 दिसंबर को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुन लिया जाता है, ठीक है। अच्छा, और इसमें एक नाम आता है भीमराव अंबेडकर। भीमराव अंबेडकर संविधान को ड्राफ्ट किए थे, संविधान को कैसे लिखा जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन का हम बात करें तो उदय संबंधी प्रस्ताव जवाहरलाल नेहरू दिए थे, ठीक है। अच्छा, भीमराव अंबेडकर संविधान ड्राफ्टिंग कमेटी का अध्यक्ष थे, राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे। सरदार पटेल का अगर हम बात करें तो सरदार पटेल देसी रियासतों को मिलाने का काम कर रहे थे, हमारे पहले उप प्रधानमंत्री थे। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है सात number, choose the correct antonym of honest, यानी ऑनेस्ट का उल्टा क्या होगा? एंटोनिम मतलब क्या होता है? उल्टा शब्द। क्या होता है? उल्टा शब्द, उल्टा शब्द। तो ऑनेस्ट का ऑनेस्ट मतलब क्या होता है? ईमानदार। तो डिसऑनेस्ट क्या हो जाएगा? Dishonest, H O N E S T, dishonest हो गया, यानी बेईमान हो गया। क्या हो गया? बेईमान, बेईमान। क्या हो गया? बेईमान। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो इसका ऑप्शन इधर कहीं दिया होगा डिसऑनेस्ट। क्या हो जाएगा? डिसऑनेस्ट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डिसऑनेस्ट। ऑनेस्ट का अपोजिट डिसऑनेस्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आठ नंबर जो मेरा क्वेश्चन है, गद्दर पार्टी की स्थापना कहाँ हुई थी? ठीक है, गद्दर पार्टी की स्थापना कनाडा और अमेरिका के तटीय भागों में की गई थी। कहाँ की गई थी? कनाडा और अमेरिका के तटीय भाग में। तो इसका क्या हो जाएगा आंसर? कनाडा और अमेरिका होगा। अगर गदर पार्टी की स्थापना का बात करें तो 1913 में लाला हरदयाल एवं काशीराम के द्वारा किया गया था। ठीक है, इसका अगर मुख्यालय का बात करें, गदर पार्टी का अगर हेडक्वार्टर एच क्यू का बात करें, एच क्यू हेडक्वार्टर, तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? सैन फ्रांसिस्को में। कहाँ है? सैन फ्रांसिस्को में। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नौ नंबर क्वेश्चन है, अ है, अ क्या है? एक स्वर वर्ण है। अ क्या है? स्वर है, तो एक स्वर हो जाएगा। ठीक है, ग्यारह स्वर है ना, तो अ एक स्वर है। हिंदी भाषा में टोटल ग्यारह स्वर होते हैं। ग्यारह स्वर में कौन कौन आ जाएगा? अ, अ, आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा उ, बड़ा उ, ए, बड़ा ए, ओ, ओ, औ, ओ, औ। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, आ, एक हो जाएगा अन। क्या हो जाएगा? अन। और इनको हम स्वर इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये बिना किसी दूसरे वर्ण की सहायता से बोले जाते हैं। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्काइन का सामान्य सूत्र क्या है? तो चलिए इसका हम बता देते हैं याद करने का तरीका इसमें, अल्केन, अल्किन, अल्काइन। तो अल्केन, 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 तो अल्केन का फॉर्मूला क्या होता है? C N, C N H two N plus two, ठीक है, alkane. Alkene C N H two N, alkyne C N H two N minus two. Alkyne का फॉर्मूला क्या होता है? C N H two N minus two, ठीक है। तो पहले अल्केन, अल्कीन, अल्काइन, ठीक है। तो इस तरह इसका फॉर्मूला, पहले दो जोड़ेंगे, उसके बाद कुछ नहीं करेंगे, उसके बाद दो घटा लेंगे। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अल्केन, अल्कीन, अल्काइन। तो अल्काइंस, तो अल्काइन का सामान्य सूत्र क्या हो जाएगा? C N H two N minus two. क्या हो जाएगा? C N H two N minus two हो जाएगा। क्लियर हुआ? अगर दोस्तों हमारा ये सेट अच्छा लगा हो, रोज़ हम एक से दो सेट जरूर अपलोड कर दिया करेंगे। आज सोच रहे हैं हम लाइव भी आने का, तो लाइव आएंगे तो सेट का ही हम लोग प्रैक्टिस करेंगे लोग, उसमें क्वेश्चन पूछेंगे, आप लोग बताइएगा लोग। और हमारा जो चैनल है Ransh Agarwal 2197, इसी पे जो भी शॉर्टकट ट्रिक्स, जॉब से रिलेटेड, अ, जितना पढ़ाई है जो भी सब्जेक्ट का, सब इसी पे अपलोड करेंगे। तो इसलिए हमारे चैनल को लाइक कर दीजिए लोग, शेयर कर दीजिए लोग और सब्सक्राइब कर दीजिए लोग। ओके, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।